टॉप पोर बेस्ट 5G प्रोसेसर स्मार्टफोन अंडर 15,000 रुपीज जहां दोस्तों आज की समय पर देखा जाए तो हर कोई मल्टी रास्किंग वगएरा करना चाहता है और ऐसे में उन्हें जाद जादा रहा हैं प्लस एक अच्छा सा प्रोसेसर भी चाहिए तो ऐसे में अगर आप एक पौर्फिल प्रोसेसर वाला स्मार्टफोन ढूण रहे हैं तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत जादा हेलफ हो ने वाली है क्योंकि इस वीडियो में हम आपके लिएकर आचुके हैं इसे चार स्मार्टफोन जहां पर नाकिवाल आपको बढ़ियाँ स्परसिफिकेशन, दमदार फीचर्स और वाईजी के सपोर्ट के साथ में एक बढ़ियाँ चिपसेट भी देखने को मिलेगा तो ये वीडियो एंट तक ज़रूर देखीगा और अगर आप मारे चैनल पर नए है तो चल को सब्सक्राइब और घंटी बटन को ज़रूर दबाद दीजीगा चली शुरू करते हैं मेरा नाम राम और गैजेक न्यूज जिंदी पे आप सभी का स्वागत है तो चली दूस्तों शुरू करते हैं इस लिस्ट को और बात करते हैं सबसे पहले उनी उसर्स की जो कि इस प्राइस पॉइंट के अंदर अच्छी पर्फॉर्मेंस तागडे क्याम रास या फिर यूं कहें कि एक अच्छा खासा ओल राउंडर पैकेज ढून रहे हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कोको का X6 Neo 5G बात करें इस फोन की तो दोस्तों यह स्मार्टपोन आपको पूरी तरसे प्लास्टिक बिल्ड पर मिल जाता है हलाकि बैक में आपको यहाँ पर मैट पनिशिंग देखने को मिल जाती है साथ इसाथ 7.7 mm की ठीकनेस और 175 ग्र वैसा ही लुक आपको यहाँ पर दिया गया है तो चले दोस्तों बात करते हैं अब यहाँ पर फोन की डिस्प्ले की तो इस फोन के अंदर आपको मिलती है 6.67 mm की एक Full HD Plus वाली 10-bit की AMOLED पैनल जहाँ पर आपको Corning Gorilla Glass 5 का प्रोटेक्शन मिल जाता है एक 1000 नीट्स तक की Peak Brightness दी गई है तो इंडोर और आपडर में Visibility की आपको यहाँ पर कहीं भी कोई शिकायत नहीं आने वाली और हाँ दूस्तों 120 Hz तक की High Refreshed और 240 Hz की Touch Sampling Rate का Support भी आपको मिल जाता है तो और वल देखेंगे तो Price Point के अंदर Display Quality आपको यहाँ पर काफी अच्छी दी गई है तो ऐसे अगर आप देखेंगे तो Front से फोन काफी अच्छा देखने को भी मिल जाता है चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आप यहाँ पर फोन के Cameras की तो Backside में आपको यहाँ पर सिर्फ दो Cameras मिलेंगे Main Camera लगावा 108 Megapixel का जो क्या था F1.8 Aperture के साथ में साथी में आपको यहाँ पर 2 Megapixel का एक Depth Sensor भी दिया गया है लेकिन अगर हम बात करें यहाँ पर वीडियो क्वालिटी की तो आपको यहाँ पर Maximum Full HD की वीडियो रिकॉडिंग का उप्चन मिल जाएगा Front और Back Camera से अप्टू 30 FPS चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आप यहाँ पर फोन के साथी साथ LPDDR4S RAM और EFS 2.2 का स्टोरेज भी आपको मिल जाएगा और हाँ अच्छी बात यह है कि आपको यहाँ पर डेली यूसेस में भी कोई शिकायत नहीं आती है सो ओर ओल देखेंगे तो परफॉर्मेस में आपको यहाँ पर कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी अब बात करते हैं फोर के पाउर आउस की तो बैक साइड में 5000 मेच की बैटरी लगी हुई है 33 वाट चार्जिंग को फोन सपोर्ट करता है चार्जिंग के लिए टाइप सी वाली पोर्ट भी आपको देखने को मिल जाएगी वहीं पर हम कुछ एडवांस फीचर की बात कर लें तो आपको यहाँ पर मिलता है एक साइड माउंटेट पिंग पिंग पिंट सेंसर 3.5 mm का जैक सिंगल बॉटम फारिंग स्पीकर्स लेकिन दोस्तों और आपको कोई शिकायत नहीं आने वाली और हाँ अगर हम बात कर एक कार्ड उप्शन की तो आपको यहाँ पर हाइब्रिड कार्ड का उप्शन मिल जाता है तो आप यहाँ पर एक साइट में दो 5G SIM या फिर एक 5G SIM और एक मेमरी कार्ड लगा सकते है रही बाद user interface की तो यह smartphone आपता है latest Android 14 पर तो यह अच्छी बात है जहाँ पर आपको पोको की कस्टम स्किन का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा रही बाद 5G bands की तो यह smartphone अप्टू 7 5G band को सपोर्ट भी करता है तो और और देखेंगे तो यहाँ पर भी आपको कोई शिकायत नहीं आने वाली build quality और design दोनों ही phone के यहाँ पर काफी अच्छे दिये गए साथ यह phone 8.9 mm की thickness और 192 grams के साथ में आता है तो देखा जातों जादा मोटा भी नहीं और जादा बलकी भी नहीं तो in-hand feeling में phone काफी अच्छा रहता है वैसे आपको बता दूँ कि यह smartphone हलके फुलके water और dust protection के साथ में आता है यान कि आपको यहाँ पर IP54 की rating भी मिल जाती है तो overall build quality यहाँ पर फोन की अच्छी है आपको यहाँ पर कहीं भी कोई शिकायत नहीं आएगी अब बात करते हैं phone की display की तो इस phone के अंदर आपको मिलती ही 6.5 इंचेस की full HD plus वाली IPS LCD पैनल जहाँ पर आपको Corning Gorilla Glass 3 का protection मिल जाता है और साथी साथ यह smartphone अप्टू 600 nits की peak brightness के साथ में आता है तो display quality में आपको यहाँ पर कहीं कोई issue देखने को नहीं मिलते हैं चलिए बात करते हैं phone के cameras की तो back side में आपको दो cameras देखने को मिल जाते हैं main camera लगा है 50 megapixel का जोकि F1.8 aperture के साथ में आता है साथ ही में आपको यहाँ पर OIS जैसे features भी देखने को मिल जाएंगे इन सभी के अलाबा 8 megapixel का आपको एक ultra wide lens मिल जाएगा जोकि आपको depth और macro photo खीचने में भी काफी मदद करता है सो देखा जाए तो यहाँ पर आपको लगबग एक complete setup देखने को मिल जाता है फ्रेंट की बात करें तो फ्रेंट में आपको मिलता है 16 megapixel का selfie snapper सो camera set of phone का यहाँ पर अच्छा दिया गया है daylight में photos बगर भी अच्छी निकल कर आती है साथ ही साथ आपको यहाँ पर night mode का support भी देखने को मिल जाएगा और अच्छी बात यह है दोस्तों कि आपको यहाँ पर front और back दोनों ही camera से full HD की video recording का option मिल जाता है up to 30 fps चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आप यहाँ पर phone के chipset की तो इस phone के अंदर लगा हुआ है 6 NM-based media deck Dimensity 7025 का chipset जिससे अगर हम compare करें Moto G54 से तो यहाँ पर आपको लगबग same performance ही निकाल कर देता है यहाँ पर यह smartphone on 22 पर लगबग 5 लाग के आसपा स्कोर कर जाता है सो medium level की giving आप यहाँ पर easily कर सकते हैं आपको यहाँ पर कोई खास दिक्कत नहीं आएगी वैसे यहाँ पर आपको LPDDR4X की RAM और EFS 2.2 का storage भी देखने को मिल जाता है सो overall performance में आपको यहाँ पर कोई खास दिक्कत नहीं आने वाले आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आप यहाँ पर फोन के powerhouse की तो back side में 6000 mAh का एक बड़ा सा बैटरा लगा हुआ है जो कि 30W की charging को support करता है charger box के अंदर और charging के type-C वाली port भी आपको मिल जाती है तो normal using पर आपको यहाँ पर एक से डिर दिन का backup बहुत आराम से मिलता है चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आप यहाँ पर कुछ advanced features की तो दोस्तों यहाँ पर आपको मिलता है side mounted finger pin sensor 3.5 mm का jack दिया गया है और आपको यहाँ पर dual stereo speakers देखने को मिल जाते हैं जिसके tuning आपको मिल जाएगी Dolby Atmos की तरफ से और यहाँ पर जो audio quality दोस्तों डेफिनेटली बहुत ही अच्छी देखने को मिलती है रही बात card option की तो आपको यहाँ पर hybrid card का option मिल जाएगा लेकिन अच्छी बात यह है कि आपको यहाँ पर Android 15 का update बहुत जल देखने को मिलने माला है साथ ही साथ यहाँ पर आपको तीन साल के और भी security purchase देखने को मिल जाएगे तो यह भी काफी अच्छी बात है और वल देखेंगे तो यह complete package मोटरोला की तरब से अगर आप चाहें तो इस smartphone की तरब देख सकते हैं बात कर लें pricing की तो दोस्तो 8GB RAM और 128GB storage के लिए आपको देने होंगे 14,999 रुपे बट अभी आपको यहाँ पर कुछ bank offers देखने को मिल जाएंगे जिने apply करके यह phone effectively आप 14,000 रुपे कीमत पर purchase कर सकते हैं तो चलिए दोस्तो बात करते हैं लिस्ट के अगले phone की और यहाँ पर अमने रखा हुआ है Vivo की तरब से latest launch Vivo का T3XYG बात करें इस phone की तो दोस्तो यह phone आपको पूरी तरस से plastic build पर मिलता है हाला कि पिछले Vivo T2X के मुकाबले में आपको यहाँ पर design थोड़ा सा और better देखने को मिल जाएगा साथी 8mm की thickness और 199 grams के साथ में आता है तो in-hand feeling में भी phone काफी अच्छा है और हाँ आपको यहाँ पर IP64 की rating मिल जाएगी तो water और dust का protection आपको यहाँ पर मिल जाता है तो देखा जाए तो build quality आपको यहाँ पर काफी अच्छी देखने को मिलती है और phone का look भी काफी कमाल का है आगरे बढ़ते हैं और बात करते हैं आपको यहाँ पर phone के display की साथी साथ gaming के लिए 120 Hz तक की high refresh rate और 240 Hz की आपको यहाँ पर test sampling rate मिल जाती है और और डिस्प्ले क्वाल्टी यहाँ पर काफी अच्छी दिए गए और अच्छी बात यह है कि Vivo T2X के मुगामले में आपको यहाँ पर पंचोल डिस्प्ले देखने को मिल जाती जो की और भी अच्छी बात है चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं अब यहाँ पर phone के cameras की तो back side में आपको यहाँ पर दो cameras मिलेंगी main camera 50 megapixel का जो की F1.8 aperture के साथ में आता है और साथ ही में आपको यहाँ पर 2 megapixel का एक depth sensor देखने को मिलेगा front की बात कर लें तो front में आपको दिया गया है 8 megapixel का selfie sniper camera setup phone का यहाँ पर ठीक है रही बात यहाँ पर output की तो daylight में photos काफी अच्छी आती है photos में आपको यहाँ पर पोई शिकायत नहीं आने वाली है और हाँ दूस्तों यहाँ पर आपको night mode का support भी दिया गया है वैसे इसके अलावब भी काफी सारी different modes दिये गया है तो यह अच्छी बात है वहीं पर अगर हम बात करें video output की तो यहाँ पर आपको back camera से 4K तक की video recording का option मिल जाता है up to 30 fps जो की बहुत यह अच्छी बात है हालाकि आपको यहाँ पर कोई OS जैसे features नहीं देखने को मिलेंगे लेकिन अगर आप 1080p पर record करते हैं तो आपको यहाँ पर EIS का feature देखने को मिल जाएगा और अगर हम Vivo T2X से compare करें तो आपको यहाँ पर slightly better images देखने को मिल जाती है तो यह अच्छी बात है तो चलिए अब बात करते हैं फोन की performance की तो इस फोन के अंदर लगा हुआ है 4NMB Snapdragon 6 Generation 1 का chipset और दोस्तों यह इस price phone के अंदर आने वाला एक काफी कमाल का chipset है यह ओंदेतों पर लगवा 5,60,000 का स्कोर कर जाता है जो कि इस price phone के इसाब से definitely काफी अच्छी स्कोर है साथ ही आपको यहाँ पर Adreno 710 का GPU देखने को मिल जाता है तो अगर आप यहाँ पर BGM Airs से games खेलते हैं तो यह smartphone आपको HD graphics पर high quality की gaming कराने में capable है इन सभी के अलावा LPDDR4X की RAM और UFS 2.2 का storage आपको मिल जाता है तो performance में आपको यहाँ पर कहीं भी कोई शिकायत नहीं आने माले अब बात कर लेते हैं phone के powerhouse की तो back side में आपको 6000 image का बड़ा सा बैटरा देखने को मिलने वाला है और हाँ वीवो की तरफ से काफी बड़ी बात है साथ ही साथ यह phone 44 Watt की charging को support करता है charger box के अंदर charging के लिए Type-C वाली port भी आपको मिल जाती है तो 15,000 रपर के अंदर देखेंगे तो यह भी काफी अच्छी बात है और हाँ आपको यहाँ पर backup भी काफी अच्छा मिलता है चलिए अब बात कहलते हैं कुछ advanced features की तो यहाँ पर आपको मिलता है side-bounded fingerprint sensor 3.5 mm का jack दिया गया और हाँ आपको यहाँ पर dual studio speakers मिल जाते हैं Dolby Atmos के साथ में तो audio quality भी आपर काफी अच्छी मिलती है card option की बात करते हैं तो आपको यहाँ पर hybrid card का slot मिल जागा बात 5G bands की तो यह smartphone up to 8 5G bands को support करता है तो इसमें भी आपको को issue देखने को नहीं मिलेंगे और रही बात updates की तो definitely आपको यहाँ पर Android 15 का update देखने को मिल जाएगा और possibly आपको यहाँ पर दो साल के security patches भी देखने को मिलने वाल है रही बात यहाँ पर pricing की दोस्तों इस smartphone इस price point के अदर आपको काफी कमाल की performance निकाल कर देता है और यह smartphone यहाँ पर Realme का P1 5G बात करें phone की तो यहाँ पर यह phone आपको plastic build पर मिलने वाला है साथ ही साथ IP54 याने के हलके फुल के water और dust protection के साथ में आता है इन सभी के अलावा 7.9 mm की thickness और 188 grams का है तो overall देखेंगे तो phone की build quality अच्छी है और रही बाट design की तो design आप यहाँ पर देख सकते हैं चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आप यहाँ पर phone की display की तो दोस्तों यह phone आता है 6.67 inches के एक Full HD Plus वाली AMOLED पैनल के साथ में साथ ही Corning Gorilla Glass का protection दिया गया है और 2000 नीट्स तक की peak brightness मिलती है तो indoor और outdoor में आपको यहाँ पर visibility की कोई खास दिक्कत नहीं आएगी और हाँ अगर हम बात करें gaming की तो 120 Hz तक की higher appreciate और 240 Hz की आपको यहाँ पर touch sampling rate मिलती है इतना ही नहीं आपको यहाँ पर wide wide level का support भी मिल जाता है और देखा जाए तो content watching के लिए भी display काफी अच्छी है तो ओर ओर display wise आपको यहाँ पर कहीं भी कोई शिकायत नहीं आने वाली चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आप यहाँ पर phone के cameras की तो back side में आपको यहाँ पर दो cameras देखने को मिलते हैं main camera लगा है 50 megapixel का जो कि F1.8 aperture के साथ में आता है जहाँ आप Samsung का S5K JN1 वारा sensor लगा हुआ है जो कि इस price point के इसाब से काफी दा capable sensor है और साथ ही साथ आपको यहाँ पर 2 megapixel का एक depth sensor मिल जाता है front की बात करें तो front में आपको मिलता है 16 megapixel का selfie snapper रही बात camera output के दो दो daylight में photos काफी अच्छी निकाल कराती है तो daylight में आपको यहाँ पर कहीं भी खोशिकाद नहीं आने वाली और साथ ही साथ आपको यहाँ पर काफी different modes बगेर भी देखने को मिल जाएंगे तो यह भी अच्छी बात है वैसे अगर हम बात करें यहाँ पर video recording ही तो back camera से आपको यहाँ पर 4K तक की video recording का option मिल जाता है up to 30fps लेकिन 4K की video उतनी ज़्यादा stable नहीं होती है और दोस्तों यह पहला स्मार्टफोन जो कि आपको 15,000 रुपे के अंदर इतना powerful चिपसेट यहाँ दोस्तों यहाँ पर आपको गेमिंग के लिए आम माली G68 MC4 का चार कोर का GPU देखने को मिल जाता है इन सभी के अलावर daily task वगेरा में भी आपको आपको कोई इशू देखने को नहीं मिलेंगे और हाँ दोस्तों यहाँ पर आपको LPDDR4X की RAM और UFS 3.1 का storage भी मिल जाता है अगर आप एक normal user है तो आपको यहाँ पर एक दिन का backup काफी आराम से मिल जाएगा चलिए अब बात करते कुछ advanced features की तो दोस्तों यहाँ पर आपको मिलता है एक under display optical fingerprint sensor 3.5mm का jack दिया गया है तो यह काफी अच्छी बात है साथी साथ आपको यहाँ पर dual stereo speakers का support भी देखने को मिल जाता है और हाँ दोस्तों यहाँ पर audio quality भी काफी अच्छी तो यहाँ पर भी आपको कोई शिकायत नहीं आएगी रही बात card option की तो possibly आपको यहाँ पर hybrid card का option मिल जाता है तो आप यहाँ पर एक साथ भी दो 5G sim या फिर एक 5G sim और एक memory card लगा सकते है अब बात कर लेते हैं यहाँ पर user interface की तो दोस्तों यह smartphone launch का गया android 14 based realme UI 5.0 तो फोन की software performance भी यहाँ पर काफी अच्छी रहती है आपको यहाँ पर 3 साल के major update का support मिलेगा और 4 साल तक के security patches भी आपको यहाँ पर मिलने वाले तो देखा जाए तो यह भी काफी अच्छी बात है तो चलिए अब बात कर लेते हैं प्राइजिंग की तो 6 और 128 के लिए आपको देने होंगे 15,999 रुपए बड़ दोस्तों bank offers पर यह smartphone easily आपको 15,000 रुपए के अंदर मिल रहा है और इस price पॉंट करते देखेंगे तो realme की तरफ से आने वाला one of the best phone है दोस्तों यह था वह चार smartphone जहां पर आपको better specification भी मिल जाती है और सभी के अंदर आपको पढ़िया प्रोसेसर भी दिये गए है